Hello everyone, welcome to Quant Study. ये हमारा रीजनिंग का दूसरा टॉपिक चल रहा है, MACHINE INPUT-OUTPUT। मैं ऑलरेडी साइलॉगिज्म की सारी टाइप्स करवा चुकी हूँ और मैंने अपने पिछले लेक्चर में MACHINE INPUT-OUTPUT के भी बेसिक समझा दिए हुए हैं। आप अगर फिर भी उसे देखना चाहते हैं तो आप मेरे पिछले लेक्चर को देख सकते हैं, आपको MACHINE INPUT-OUTPUT अच्छे से समझ आ जाएगा। तो आज मैं एक और क्वेश्चन लेकर आई हूँ MACHINE INPUT-OUTPUT का, जिससे हमें डिफरेंट टाइप्स जो हमारे एग्जाम्स में आती हैं उसका पता चलता रहेगा। राइट, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, आप इनमें से किसी पर भी मुझे क्वेरी डाल सकते हैं। अगर इस लेक्चर में कोई भी आपको डाउट है, मैं आपकी क्वेरी को पूरी पूरी तरह से सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। ये जो सिलेबस है, ये सिलेबस जो मैंने यहाँ पर लिखा है, ये सिलेबस मैं आपका कवर करवाऊंगी JKBANK के लिए। Alright, so let's move forward. अभी तक हमने साइलॉगिज्म कर लिया है, अब हम इनपुट आउटपुट कर रहे हैं। ओके, सो आगे आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। सो देखिए यहाँ पर यहाँ पर एक नया क्वेश्चन है आज, तो मैं तो आपको यही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इसे पॉज कीजिए, पहले आप खुद से इसका लॉजिक समझने की कोशिश कीजिए, उसके बाद अगर आपको नहीं आता है या आ भी जाता है तो आप फिर वीडियो प्ले करके देखिए कि आपने सही बनाया, और अगर नहीं भी बना पाए तो क्या आपको डाउट रह गया। ऑलराइट, सो देखिए, अब मैंने आपको कल भी समझाया था कि जब भी आपका इनपुट आउटपुट का क्वेश्चन आए और आपको लॉजिक पता करना हो तो आपको सबसे ज़रूरी चीज़ क्या करनी है, सबसे पहले आपको लास्ट स्टेप देखना है, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल सके कि इस जो क्वेश्चन है उसमें क्या लॉजिक लग रहा है। ओके, सो अगर हम लास्ट स्टेप को देख लेते हैं, लेट्स सी, तो हमें यहाँ पे दिख रहा है कि हमारे मिडल में हाईएस्ट अल्फ़ाबेट और हाईएस्ट नंबर है, फिर ऑल्टरनेटिवली यहाँ से यहाँ से भी कम हो रहा है और यहाँ से भी कम हो रहा है, है ना। आ, क्योंकि देखिए 97 सबसे हाईएस्ट था हमारे यहाँ पे, और उसके बाद 65, 41, 26, 10। सो दैट मीन्स इसमें शायद ऑल्टरनेटिव सीरीज चल रही होगी। तो अब हम स्टेप से देख लेते हैं कि हमारी क्या सीरीज चल रही होगी। ओके, सो अब देखिए स्टेप वन में देखिए, सबसे पहले इसने हाईएस्ट नंबर को सबसे लेफ्ट मोस्ट पोजीशन पर रख दिया है और सबसे हाईएस्ट अल्फ़ाबेट को इसने राइट मोस्ट पर रख दिया है। ठीक है, सेकंड स्टेप में देखिए इसने ऑल्टरनेट कर दिया है। क्या किया, सेकंड हाईएस्ट जो हमारा नंबर था उसको इसने राइट मोस्ट पर रख दिया और जो सेकंड हाईएस्ट हमारा अल्फ़ाबेट था इसको लेफ्ट मोस्ट पर रख दिया।
Then again step third में देखिए, जो हमारा थर्ड हाईएस्ट नंबर था उसे लेफ्ट मोस्ट पर रख दिया और जो हमारा थर्ड हाईएस्ट अल्फ़ाबेट था उसे राइट मोस्ट पर रख दिया। तो अभी तक हमसे क्या, हमने क्या डिकोड किया है कि एक बार जो हाईएस्ट नंबर है वो लेफ्ट साइड पे पुश हो रहा है और एक बार हाईएस्ट अल्फ़ाबेट। दैट मीन्स कि ये ऑल्टरनेटिव सीरीज चल रही है अल्फ़ाबेट और नंबर्स के बीच में। एक एक बारी जो नंबर है वो राइट साइड पे शिफ्ट हो रहा है, एक बारी अल्फ़ाबेट राइट साइड पे शिफ्ट हो रहा है। ऑलराइट, और एट अ टाइम एक स्टेप में दो जो ऑब्जेक्ट्स हैं उसको वो पिक कर रहा है, एक नंबर को और एक अल्फ़ाबेट को, एक हाईएस्ट नंबर को और एक हाईएस्ट अल्फ़ाबेट को। ओके, सो अकॉर्डिंगली अब हम इस इनपुट का आउटपुट बना लेंगे। ओके, क्योंकि हमें लॉजिक समझ में आ गया है, राइट। सो देखते हैं कि क्या लॉजिक, इस लॉजिक को कैसे हम अपने इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करते हैं। सो देखिए यहाँ पे मैंने बना दिया है इसे, तो मैं आपको समझा देती हूँ। स्टेप वन में देखिए, ये देखिए सबसे हमारा हाईएस्ट क्या था, 85, उसको मैंने लेफ्ट मोस्ट पोजीशन पर रख दिया, राइट। और सबसे हाईएस्ट अल्फ़ाबेट था मेरा वाई, तो मैंने येलो को यहाँ पर रख दिया। ओके, अ, उसके बाद अ, अगर नेक्स्ट स्टेप में देखें तो अब बाकी जो बच गए हैं उनमें से सबसे हाईएस्ट कौन सा है, 59। तो 59 को मैंने राइट मोस्ट पोजीशन पर रख दिया क्योंकि ऑल्टरनेट करना है, एक बार हाईएस्ट नंबर को लेफ्ट पर रखना है, एक बार हाईएस्ट नंबर को राइट पर रखना है, है ना। हमने लॉजिक में यही देखा, तो इसी के हिसाब से मैंने 59 अपना राइट साइड पर रख दिया, राइट। और जो हमारा अब हाईएस्ट अल्फ़ाबेट है वो टी है, तो हमने टी को लेफ्ट साइड पर रख दिया, ठीक है। अब हमारे ये दो तो आउटपुट के हिसाब से बन गए हुए हैं, तो अब हम बीच वाला देख लेते हैं। ओके, अब हमारा सबसे हाईएस्ट कौन सा आ रहा है, अ, जो नंबर्स हैं उसमें 41 आ रहा है और जो अल्फ़ाबेट है उसमें ऑरेंज आ रहा है, राइट। सो हमने 41 को लेफ्ट साइड पर रख दिया, क्यों? क्योंकि अब ऑल्टरनेटिवली ये पहले लेफ्ट साइड पर गया था, फिर राइट साइड पर गया, अब नंबर वापस से कहाँ पर जाएगा, लेफ्ट साइड पर, राइट। सो 41 हमारा लेफ्ट साइड पर चला गया और ऑरेंज हमारा राइट साइड पर आ गया। हमारे तीन नंबर्स जो हैं वो ऑलरेडी आउटपुट के अकॉर्डिंगली अरेंज हो चुके हैं। बाकी नंबर्स को देख लेते हैं। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप में हम किस नंबर को पिक करेंगे, हाईएस्ट नंबर हमारा कौन सा है 36 और 12 में से, ऑफ कोर्स 36। और एग्जाम और लेमन में से हाईएस्ट अल्फ़ाबेट है हमारा लेमन, तो लेमन को हमने रख दिया लेफ्ट साइड पर और 36 को हमने रख दिया राइट साइड पर। एंड लास्ट में हमारा बच गया है बस एग्ज़ाम और 12, तो एग्ज़ाम और 12 में से एग्ज़ाम को हम ले गए राइट साइड पर और 12 को हमने लगा दिया लेफ्ट साइड पर। Okay, so that's how we have got our output. हमारा आउटपुट क्या हो गया है, this is our final output, right.
सो, अब क्वेश्चंस देख लेते हैं। आई होप आपको समझ आ गया हो ये लॉजिक, राइट। देखिए अब क्वेश्चंस। अब फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following combinations represent the first two and last two elements in the step five of given input. तो हमने जो इन जो बनाया था आंसर, उसमें स्टेप फाइव को देखिए। स्टेप फाइव को आप देखेंगे तो first two and last two alphabets, sorry first two and last two elements, first two elements आ गए ट्वेल्व एंड लेमन, लास्ट टू आ गए थर्टी सिक्स एंड एग्जाम। ठीक है, तो अब देखिए इनमें से कौन सा ऑप्शन है। Option A is correct, twelve lemon and thirty six exam. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब देखिए which element comes exactly between eighty five and lake. I guess ये लेक uh, नहीं होना चाहिए था, ये लेमन होना चाहिए था। मैं एक बार ही चेक कर लेती हूँ। यस, ये लेक नहीं, ये लेमन होना चाहिए था। ओके, सो स्टेप थर्ड में देखिए 85 और लेमन के एग्जैक्टली मिडल में क्या आ रहा है, एग्जाम। सो ये आ गया एग्जाम। ये लेक नहीं है, सॉरी ये लेक नहीं है, ये क्या है, ये लेमन है। There must be some typing mistake. Okay, ये लेमन है, तो हमारा आंसर क्या आ गया, एग्जाम। ठीक है, आई होप आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए, which of the following elements is fourth to the right of one which is ninth from the right end in step fourth of the given input. तो देखिए ये हमारा सोल्यूशन था, देख लेते हैं। इन्होंने बोला है स्टेप फाइव पर राइट एंड से नाइन्थ है ना, following element is fourth to the right of one which is ninth from the right. देखिए पहले हम नाइन्थ पे कर लेते हैं, एग्जाम से शुरू करते हैं। One one two three four five six seven eight nine, right. अब लेमन से हमें वापस से फोर्थ राइट होना है, तो क्या होएगा, वन टू थ्री फोर। तो हमारा आंसर क्या आ गया, येलो, राइट। अब या तो आप इसे ऐसे कर सकते हैं या तो आप कैसे कर सकते हैं, ये मैं आपको आगे रैंकिंग में भी समझाऊंगी, बट अभी भी आप देख लीजिए, जब भी आपको इस तरह से आता है तो आप क्या कर सकते हैं, नाइन माइनस फोर, देखिए ये नाइन था माइनस वन टू थ्री फोर, तो राइट से कितना बन गया, वन टू थ्री फोर फाइव, है ना। तो ये आ गया आपका रैंकिंग में। रैंकिंग में क्या होता है कि जो आपको नंबर दिया हो, अगर आपकी जो डायरेक्शन है वो सेम है, ठीक है, तो जो आपको नंबर दिया हो, जैसे यहाँ पे हमें दिया था नाइन्थ और यहाँ पे दिया था फोर्थ, तो नाइन में से आप फोर को माइनस करेंगे और उसमें प्लस वन कर देंगे तो वो जो पोजीशन होगी वो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, सो अब अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारा करेक्ट आंसर अगर हम इस फॉर्मूले के हिसाब से देखें तो भी हमारा क्या बन जाएगा, one two three four five yellow, which is correct. तो येलो हमारा आंसर सही हो गया, राइट। आई होप आपको समझ आ गया होगा। Let's move forward to next question. देखिए, if in the first step 59 interchanges its position with lemon and orange, also changes its position with 12, then which element will be to the immediate left of 41? सबसे पहले तो हम फर्स्ट स्टेप पर चलते हैं। ये रहा हमारा फर्स्ट स्टेप, राइट, ये रहा हमारा फर्स्ट स्टेप, ठीक है। अब इसमें इन्होंने क्या कहा है कि 59 को चेंज कर देना है लेमन की पोजीशन से, ये रहा 59, इसे चेंज कर देना है लेमन की पोजीशन से। और उन्होंने क्या कहा है कि ऑरेंज को भी चेंज कर देना है 12 की पोजीशन से, तो ये रहा 12 और ये रहा ऑरेंज, ठीक है। उसके बाद उन्होंने कहा है then which element will be to the immediate left of 41। तो देखिए हमारा 41 ये है, है ना, ये है हमारा 41, ठीक है। अब 41 के इमीडिएट लेफ्ट पे ऐसे तो क्या होगा 59, बट 59 किसके साथ इंटरचेंज हो गया हुआ है, लेमन के साथ, राइट। सो सबसे इमीडिएट लेफ्ट पर 49 के क्या हो जाएगा, लेमन। ऑलराइट, आई होप आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। तो, आ, हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगर आपको ये नहीं भी समझ आएगा, मैं आपको रिकमेंड करूंगी इस वीडियो को दोबारा आप प्ले करके देखिएगा, I am sure आपको ये समझ आ जाएगा। So, uh, last question of this machine input output, in which step are the elements test 85 yellow 59 found in the same order? अब देख लें, देखिए टेस्ट 85 येलो 59। तो ये सिर्फ हमारा पॉसिबल है हमारे फिफ्थ स्टेप में और कहीं पे भी नहीं। तो हमारा फिफ्थ स्टेप जो है वो राइट आंसर बन जाएगा। और इसी तरह से देखिए, मैंने आपको कहा था मशीन INPUT-OUTPUT में 5 नंबर आपके पक्के ही हैं। अगर JK BANK में आता है मशीन आउटपुट INPUT-OUTPUT, आपका काम सिर्फ इतना ही है कि आपको लॉजिक फाइंड करना है। Once you will find logic तो आपके 5 नंबर्स बहुत ही आराम से मिल जाएंगे। और क्योंकि इसमें बहुत कम टाइम लगता है तो श्योरली आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना ही है। Okay, so this is a very important topic, इसलिए मैं आगे भी, अ, आपको कुछ क्वेश्चंस इसके करवाऊंगी जिसमें डिफरेंट लॉजिक्स लॉजिक्स होंगे, ताकि पेपर में आपको किसी भी टाइप का लॉजिक आए, आपकी ऑलरेडी प्रिपरेशन हुई हो और आप उसे आराम से कर पाएँ। Right, with this I, uh, complete my lecture. Thank you. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर दीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट कर दीजिएगा या फिर हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जाके भी आप मुझे क्वेरी भेज सकते हैं। ओके, अ, हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स का लिंक बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक्स प्रोवाइडेड हैं ऑलरेडी, आप जाइए और वहाँ पे जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए। Thank you so much. Okay.